प्रदेश की राजधानी लखनों के वीवी आईपी गेश्ट हाउस में हिंदु ये वाहिने के पुर्व प्रदेश अद्यक्ष सुनें सिंग के बगावती तेवर अपनाते हुए हिंदु ये वाहिने के कुछ पुर्व कारेकरताओं के साथ गेश्ट हाउस में बैटा कर खु पुरक्पु न्यूज के सन्वादाता ने हिंदूय वाहिनी के प्रदेश महामंतरी पीकिमन से बात की तो उन्होंने कहा कि सुनेल सिंग वाहिनी के राश्री अद्धिक्ष नहीं है क्योंकि वाहिनी की मुख्या और प्रदेश के सीम योगी आदेतेनात पिछले इविधान चुना के दोरान ही सुनेल सिंग को वाहिनी से बाहर का रास्ता दिखा चुके हैं उन्होंने कहा कि जो भी लोग हिंदूय वाहिनी की छवी को खुराब करने का काम कर रहे हैं वाहिनी की तरफ से उनके खिलाब कानूनी कारवाई की जाएगी आपको बताते चले कि राजधा को इसे करीब दो बजे लखनों के लिए रवाना हुए थे सूत्रों के नुसार वी वी आईपी गेस्ट हॉस में हिंड्य वाहिनी की बैठक हुई थी इस बैठक के लिए जिस अधिकारे ने जाज़त दी थी उन्हें मुखिमंद्री के निंदेश पर निलंबित कर दिया गया ह दरसल इस घटना करम के पीछे विधानसवा चुनाओं दोजा सत्रा मुल वजए है सुनिल सिंग चुनाओं में हिंड्य वाहिनी के कई पदादिकारियों ने बगावती तेवर्तु अपनाए थे बिते रहिवार को सुनिल सिंग ने एक बैठा कर खुद को राश्री अद्यक्ष होसित करने के बाद एकाएक प्याले में तुफान लाने के कोशिस किया है जिसकी भी हवा निकल गई पर जो जो बैठक आप इनों के जारा संजान मुझाया है कोई बैठक हुई है हिंदु युवाहिने उत्तर पुदे स्काई जिसके मुक्ष संदक्षक स्री औरक्ष कि ठादी सुवर पर उंकुई चिमानत योगी आधना जिमाराज है उससे उसका बैठक कोई संभध नहीं है और जो आप पता रहे हैं सुवरी संद्धे सत्र तो पिछले विधान सवाचनाव के ठीक वाले संगठन से उन्हें निकाला जा चुका है संगठन गुरुदी कर दियूं करन से और राश्वरुदी सर्दार के लिए इनवानी करकर रहें वोश्वरुद में करकरने करन से उन कि वहां पर फरी तरीके से हिंदो आईनी के नाम का रिप्योग किया गया है साथ में कुछ पैड़ लगाए जाए जाए है कि वहां किसकी गल्दी है किसने फरी वड़ा किया है किसने नगर के लोग बता पाएंगे आप लोग की द्वारक या कोई कानूनी करवाई की जाएगी जो जी इस तरह का सोसल बेडिया या अनुर्ण पहलाए जारा है है हिंदो युवाईनी चुकि पुछ महराज जी हमारे मुख संड़क्शक है और चुकि हिंदो युवाईनी का एक अच्छा नाम है बहुत सारे हिंदो युवाईनी के साथ में युवाईनी रास्टवादी युवाईनी इस तरह से नाम रखे बहुत सारे चीज लोग हिंदो युवाईनी के नाम पर दोखा देने की कोई कर रहे हैं उनका करना है कि हमारा अलग संगठन है ऐसे लोगों के यह हम लोगों ने अपने राजों में संगठन कड़ा करने की कोशिस कर रहते हैं, जब कि हिंद्वाइनी का क्यों उत्तर प्रदेश में एक आई ही हमारा, यह गठित है, और अन्य राजों में लोग सोसल मेडिया के माध्यम से जुड़े हैं, तो अन्य राजों के लिए हम लोग ने मद्द प्रदेश क के चीफ सेविट्री और श्युकूरी के जिलादिकारी को भी लिखा वहां के लोग इस तरह से बैठेक कर रहते हैं, तो उनकी खिलाब समय समय पे हम लोग करवाई करते भी हैं, अब उसमें हम लोग अभी जोकि हमारे प्रदेश प्रहड़ी लगनों में हैं, हम लोग पूर के लिख नागरा संग्यान और के लेके बाठेगे और जो भी गलत्याव बसके लाब करवाई के लिखा हैं